Kannuj के ज्ञानपुर गांव में रहने वाली तेरह साल की बेटी ने एक मिसाल पेश की है, जहां बेटी की जिद के आगे मजदूर पिता बिना किसी सरकारी सहायता के घर में शौचालय बनवाने के लिए मजबूर हो गया। दरअसल स्कूल में संध्या की सहेलियां उसकी इस बात को लेकर अक्सर मजाक उड़ाया करती थीं कि संध्या के घर में शौचालय नहीं है और वो बाहर खुले में शौच के लिए जाती है। जिसके बाद सहेलियों के ताने सुनकर परेशान हो चुकी संध्या ने अपने मजदूर पिता से जिद की कि जब तक वो घर में शौचालय नहीं बनवा देते हैं तब तक वो ना तो कुछ खाएगी और ना ही स्कूल पढ़ने जाएगी। गरीब माता पिता ने गरीबी का हवाला भी संध्या को दिया, लेकिन संध्या अपनी जिद पर टिकी रही। आखिरकार बेटी की जिद के आगे मजदूर पिता को झुकना पड़ा।
मैंने अपने पापा से ये जिद करी थी कि अगर आप लेटरिन नहीं बनवाएंगे तो हम हम ना खाना खाएंगे ना स्कूल जाएंगे, हम कुछ कार्य भी नहीं करेंगे।
क्या क्या दिक्कत थी पिताजी को? पैसा नहीं?
हमें पहले ये दिक्कत थी कि हम बाहर जाते थे, हमें शर्म भी बहुत लगती थी और कुछ लोग पूछते थे जो मेरी क्लास में लड़कियां पढ़ती थी, जब लेटरिन के बारे में बातें चलती थी तो वो लड़कियां पूछती थी कि संध्या तुम तो इतनी बड़ी हो, तुम्हारे घर में लेटरिन नहीं बनी, तुम्हें इतनी तुम्हें तो बहुत शर्म आनी चाहिए, क्योंकि हम इतने छोटे, जब तुम्हारी लेटरिन नहीं तो हमें शर्म लगती है और तुम्हारी भी तो तुम्हें कितनी शर्म, तो हमें बहुत शर्म लगती थी, इसीलिए मैंने अपने पापा से बहुत जिद की।
वहीं संध्या की मां भी घर में शौचालय बन जाने के बाद खुश है। उसका कहना था कि कर्ज लेकर शौचालय बनवाने के बाद सरकार ने भी उसकी गरीबी की तरफ देखा और उसको बारह हजार रुपए अनुदान दे दिया।
उससे हमको ये आती तकलीफ कि बेटी हमारी स्कूल नहीं जा रही थी, तो हम उससे पूछ रहे बेटी काहे नहीं जा रही हो, तो हमने कहा बेटी कहने लगी है कि हमें लेटरिन बनवाओ मम्मी। तो हमने बेटी पैसा नहीं घर के पास है, बच्चे तकलीफ रहते, पापा बीमार हैं, कैसे बनवाऊँ मैं। तो हमने अपने उधार लिए, तो बेटी हमारी स्कूल जाने लगी। जब हमने ईंटा सीटा मंगवा ले, फिर हमने लेटरिन बनवाई वो शुरू कर दी। तो फिर हमारे पैसा घट गया, तो हमें प्रधान जी ने दे रुपये उधार लेके, तो फिर हमने प्रधान से कह के तो हमने लेटरिन बनवाई, तब बेटी हमारी स्कूल जाने लगी है।
देश में स्वच्छता अभियान अब रंग लाने लगा है और अब ग्रामीण भी स्वच्छता के प्रति काफी सजग हैं। उम्मीद है कि जल्द ही स्वच्छ भारत का सपना पूरा होगा। Kannuj से नित्या मिश्रा, Punjab Kesari टीवी।